आज कार्थिक महा के शुक्ल पक्ष की प्रदिपता आते थी है इसलिए आज यानि दो नवंबर को गोवर्धन पूजा का पर्व मनाया जा रहा है गोवर्धन पूजा को अनुकूट के नाम से भी जाना जाता है गोवर्धन पूजा का संबंध द्वापर युक से है ये पर्व भगवान श्री क्रेशन को समर्पित है प्रकृती और मानत के बीच संबंध का पर्व है गोवर्धन पूजा गोवर्धन पूजा विशेश रूप से मतुरा व्रिंदावन गोकुल और बरसाने में मनाया जाती लेकिन इस बार अमावस्यत थी दो दिन होने की वजह से गोवर्धन पूजा दो नवंबर को है गोवर्धन पूजा के मौगे पर घरों में अनकूट का भोग लगाया जाता है गोवर्धन पूजा विधी इस दिन भगवान श्री कृष्ण के स्वरूप गोवर्धन परवत और गाय की पूजा का विशेश महत्व होता है पंचांग क्यानो सार इस बार कार्तिक मास के शुकल पक्ष की प्रतिपदा तिथी के शुरुवात एक नवंबर को शाम छे बच कर सोला मिनिट पर हो जाएगी और तिथी का समापन दो नवंबर को रात आट बच कर एक किस मिनिट पर होगा ऐसे में ओदिया तिथी को आधार मानते हुए गोवर्दन पूजन दो नवंबर को है गोवर्दन पूजा का शुब मूरत इस वर्ष गोवर्दन पूजा का शुब मूरत दो अक्टूबर को दो पहर तीन बच कर बाइस मिनिट से लेकर शाम 5 बच कर 34 मिनिट तक है इस शुब मुहरत में गोवर्दन पूजा करना बहुत ही शुब है गोवर्दन पूजा प्राते काल मुहरत 6 बच कर 34 मिनिट से 8 बच कर 46 मिनिट तक गोवर्दन पूजा साइकाल मूरत 3 बच कर 22 मिनिट से 5 बच कर 34 मिनिट तक गोवर्दन पूजा का महत्वर धार्मिक मानेताओं के अनुसार हर वर्ष का आर्थिक महा के शुक्लिपक्ष की प्रतिवदाति थी पर गोवर्दन की पूजा करने से आर्थिक समस्याएं दूर होती हैं और इसके अलावा धन्धाने संतान और सौभाईगे की प्राप्ती होत गोवर्धन पूजा पर गाहे भगवान करेश्ण और गोवर्धन परवत की पूजा का विशेश महत्व होता है गोवर्धन पूजा करने के लिए आप सबसे पहले घर के आंगड में गाहे के गोवर से गोवर्धन की आकरती बनाए इसके बाद रोली चावल खीर बताशे जल दूद, पान, केसर, फूल और दीपक जला कर गोवर्धन भगवान की पूजा करें इसके बाद अपने परिवार्सायत श्रीकृष्ण स्वरूप गोवर्धन की साथ प्रदक्षना करें मानेता है कि इस दिन विदिविदान से और सच्चे दिल से गोवर्धन भगवान की प फल और सबजियों से बने पकवान का भोग लगाया जाता है अन्नकूट का भोग बनाने के लिए कई तरह की सबजियां दूद और मावे से बने मिश्ठान और चावल का प्रेयोग किया जाता है फिलाल इस जानगारी में इतना ही तमाम मैंसी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें न्यूज स्टेट भी हार जार खड़ें